ग्राफ खींचने में अभी तक हम लोगों ने y is equal to f x का अगर ग्राफ पता है तो इससे हम लोग ग्राफ किसका एफ एक्स माइनस ए का खींच खींचना सीख चुके हैं, एफ एक्स प्लस ए का खींच चुके हैं, या एफ एक्स प्लस ए का भी हम लोग खींच सकते हैं, एफ एक्स माइनस ए का भी खींच सकते हैं। उसके बाद अब हम सीखते हैं माइनस एफ एक्स का और एफ माइनस एक्स का। इसका कैसे खींचते हैं कि अगर y equal to f x का ग्राफ पता है तो माइनस एफ एक्स का खी माइनस एफ एक्स का खींचने के लिए क्या करेंगे, जो एक्स एक्सिस है उसे हम मिरर लेंगे, और एफ माइनस एक्स का खींचने के लिए क्या करेंगे, वाई एक्सिस को हम मिरर लेंगे। अब इसे एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। y is equal to f x का ग्राफ पता है तो हम लोग खींच रहे हैं किसका, y is equal to minus f x का और y is equal to f minus x का। इसके लिए एक्स एक्सिस को मिरर लेंगे, इसके लिए वाई एक्सिस को मिरर लेंगे। जैसे y is equal to x है, इसका ग्राफ क्या होता है, ये होता है। X y is equal to minus x का ग्राफ अगर खींचना है तब क्या होगा, एक्स एक्सिस को मिरर ले लेते हैं। एक्स एक्सिस को अगर मिरर लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा, और ये ये लाइन क्या बन जाएगी, इस मिरर से रिफ्लेक्ट होके इधर को जाएगी तो ये हो जाएगा। तो y equal to minus x का ग्राफ ये हो जाएगा। मिरर का ये होता है कि जैसे मिरर से जो पॉइंट जितनी दूर है, पास वाला पास पॉइंट पास वाला पॉइंट पास बनता है और दूर वाला पॉइंट दूर बनता है। जैसे अगर ये वाला पॉइंट पास है तो ये वाला पॉइंट पास में बनेगा, ये वाला पॉइंट दूर है तो ये वाला पॉइंट दूर बनेगा। बस यही लॉजिक लगाते हैं और जल्दी से बन जाता है मिरर मिरर इमेज। जैसे कि अगर ये है और एक ही मिरर इमेज बनानी है तो क्या करेंगे, जो पॉइंट पास है तो ये पास खींच दिया और दूर जा रहा है तो दूर बनाते चले जाते हैं। और फिर क्या है, एक सीधी लाइन है तो सीधी लाइन तो सीधी ही बनेगी। उसके बाद ये है तो ये क्या बन रहा है, पास, और ये पॉइंट क्या है, दूर है, इससे दूर है तो ये दूर बनेगा और सीधा इस तरह से बन जाएगा। तो इस तरह का कुछ दिमाग में रखते हैं तो जल्दी बन जाता है। जैसे y is equal to अगर साइन एक्स का हमें पता है तो y is equal to minus sine x का कैसे बनाएंगे, साइन एक्स का क्या होता है, ये इस तरह से होता है। माइनस साइन एक्स का कैसे बनाएंगे, एक्स एक्सिस को मिरर ले लेंगे, यानी कि जितने भी ये लूप्स हैं वो ऊपर चले जाएंगे और ऊपर वाले लूप्स नीचे आ जाएंगे, यानी कि इस तरह से बन जाएगा। जैसे कि अगर y is equal to cos x का हमें पता होता है इस तरह से, y is equal to minus cos x का बनाना है, क्या हो जाएगा, एक्स एक्सिस को हमें मिरर लेना है तो ये कुछ इस टाइप से बन जाएगा। अब जैसे y की वैल्यू कुछ कोई ग्राफ ले लेते हैं, फाइव की पावर x किस तरह बनेगा, इस तरह होता है। अगर y is equal to minus five e five की पावर x इसका बनाना है तो क्या करेंगे, एक्स एक्सिस को मिरर ले लें, पास वाला पास पॉइंट पास में बनेगा मिरर से और दूर वाला दूर, बस यही लॉजिक लगाएगी। अब नेक्स्ट ले लेते हैं कोई, नेक्स्ट जैसे लेते हैं अगर sine x minus pi by two minus का, ठीक है, तो यहाँ पे दो TRANSFORMATION लगेंगे, पहले x माइनस ए वाला और फिर माइनस का। तो या तो पहले ये वाला TRANSFORMATION लगा दें चाहे उसके बाद ये, या फिर ये भी कर सकते हैं पहले ये वाला TRANSFORMATION उसके बाद ये। तो देखो minus sine x minus pi by two है, तो पहले माइनस साइन एक्स का ग्राफ तो हम लोगों ने बना लिया है, अभी बनाया था, कहाँ गया ये माइनस साइन एक्स का ये है। अब हमें क्या बनाना है, y is equal to minus sine x minus pi by two. अब अगर एफ एक्स माइनस के का करते हैं तो एक्स में से कुछ घट रहा है, एक्स में माइनस हो रहा है तो राइट साइड ले जाते हैं। इस पूरे ग्राफ को हमें कितना शिफ्ट करना होगा, पाई बाई टू शिफ्ट करना होगा। तो ग्राफ क्या बन जाएगा, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये जीरो, ये पाई, ये टू पाई, ये पाई बाई टू, ये थ्री पाई बाई टू, ठीक है, ये माइनस पाई बाई टू, ये माइनस का पाई।
ग्राफ को प्लस का पाई बाई टू शिफ्ट करेंगे राइट साइड तो क्या बन जाएगा, ओरिजिन जो होगा ये वाई एक्सिस कुछ रेफरेंस लाइन ले लेते हैं तो ये हो जाएगा पाई बाई टू यहाँ पे, यानी कि अब ग्राफ कुछ इस टाइप से बन जाएगा। और इस minus pi by two origin की तरीके काम करेगा, यानी यहाँ पे जो वैल्यू मिल रही थी वो अब यहाँ पे मिलेगी, उसके बाद ये, तो इस तरह से खींच सकते हैं। अब नेक्स्ट TRANSFORMATION देखते हैं, y is equal to f minus x का, तो उसमें वाई एक्सिस को हम लोग मिरर ले लेते हैं। For example y is equal to e to the power x का हमको पता होता है, वो ये होता है। Y is equal to e to the power minus x का क्या हो जाएगा, एफ माइनस एक्स का, तो वाई एक्सिस को मिरर लेंगे। अगर माइनस एफ एक्स का होता तो एक्स एक्सिस को मिरर, यहाँ पे एफ माइनस एक्स है तो फिर क्या करेंगे, वाई एक्सिस को मिरर लेंगे। ग्राफ क्या हो जाएगा, कुछ इस टाइप से बन जाएगा। पास वाला पास पॉइंट पास में, दूर वाला पॉइंट दूर, तो कुछ इस टाइप से। अगर यही ग्राफ खींचना होता y is equal to minus e to the power x, ये करना होता, तब क्या करते, तब हम एक्स एक्सिस को मिरर लेते, यानी इसे मिरर लेते, तब बन जाता ये। अगर इसमें अगर y is equal to minus e to the power minus x का ग्राफ खींचना है तब क्या करते हैं, तब हमें दो TRANSFORMATION लगाने हैं। ई टू द पावर एक्स का अगर हमें पता है तो पहले तो ये ग्राफ खींच लिया या पहले ये ग्राफ खींच लिया, दोनों में से कोई एक ग्राफ पहले खींचना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट TRANSFORMATION क्या करेंगे, अगर इसको ये खींच लिया इसके बाद तो क्या बन-, करना पड़ेगा, माइनस लगाना पड़ेगा। इसमें माइनस लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा, माइनस एफ एक्स का यानी एक्स एक्सिस को ग्राफ, एक्स एक्सिस को मिरर मानना पड़ेगा। तो ये ग्राफ कुछ इस टाइप से बन जाएगा इसका ग्राफ। अगर इस, इससे लॉजिक लगाते तब भी यही हो जाता कि एफ माइनस एक्स इससे ले, इससे इसमें जा रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, माइनस का एफ एक्स, और अगर इससे इसमें जा रहे हैं तब क्या कर रहे हैं, एफ माइनस एक्स। इसमें इसमें जा रहे हैं तो एक्स एक्सिस को मिरर ले रहे हैं, एक्स को मिरर ले, इसमें वाई एक्सिस को मिरर ले रहे हैं।
इसमें वाई एक्सिस को मिरर ले रहे हैं। अगर वाई एक्सिस को यहाँ मिरर लेते हैं तो ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, इधर रिफ्लेक्ट हो जाएगा, और ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, इधर वाला इधर रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो नया ग्राफ हमें ये मिल जाएगा। तो चाहे इससे कर लें चाहे इससे कर लें, बात सेम है। नेक्स्ट कुछ और ग्राफ देखते हैं, जैसे कि अगर y is equal to mod x का ग्राफ क्या होता है, ये होता है। F माइनस एक्स यानी y is equal to mod of minus x, इसका ग्राफ खींचना है तब क्या करेंगे, इससे इसका ग्राफ खींचना है तो क्या करना है, एफ ऑफ माइनस एक्स हो रहा है, और एफ ऑफ माइनस एक्स के लिए क्या करते हैं, हम लोग वाई एक्सिस को मिरर लेते हैं। वाई एक्सिस को अगर मिरर ले लें तो क्या होगा, सेम टू सेम वही इमेज आ जाएगी। तो इन दोनों के ग्राफ में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, जो कि लॉजिक से भी हमें पता चल रहा है कि मॉड के अंदर माइनस प्लस से कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, बाहर सेम टू सेम वही चीज़ आ जाती है पॉजिटिव वाली। अगर पूछा जाए माइनस एफ एक्स यानी y is equal to minus mod of x, तो यहाँ क्या ग्राफ, यहाँ से यहाँ में जा, जा रहे हैं तो y is equal to minus f x वाला TRANSFORMATION लग रहा है। तो इसका ग्राफ कैसे खींचेंगे, एक्स एक्सिस को मिरर लेंगे। यहाँ पे एक्स एक्सिस को अगर यहाँ मिरर ले लें तब क्या बन जाएगा, ये वाली लाइन जो है वो इस तरह खींचेगी और ये वाली लाइन इस तरह आ जाएगी। तो जो y is equal to minus mod x का ग्राफ ये हो जाएगा। अगर कहा जाए y is equal to minus mod of minus x का खींचो तब क्या होगा, इसका ग्राफ हम लोग खींच चुके हैं, तो इसमें अब हमें क्या करना पड़ेगा, TRANSFORMATION माइनस एफ एक्स का करना पड़ेगा, यानी एक्स एक्सिस को मिरर मानना पड़ेगा, तो ग्राफ ये हो जाएगा। तो इसका ग्राफ ये आ जाएगा। लेट सपोज अगर हमें इस ये ग्राफ खींच चुके हैं, इससे इसमें कन्वर्ट करना है तो क्या करना पड़ेगा, एफ ऑफ माइनस एक्स का TRANSFORMATION लगाना पड़ेगा। एफ ऑफ माइनस एक्स का TRANSFORMATION का मतलब वाई एक्सिस को मिरर लेंगे। तो वाई एक्सिस को यहाँ पे मिरर लेंगे तो सेम टू सेम कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं, यही ग्राफ आ जाएगा। अब कुछ नेक्स्ट ट्रांसफॉर्मेशन लेंगे। अभी तक हम लोगों ने कौन कौन से ग्राफ खींच लिए हैं? Y is equal to f x का पता है तो हम लोग किसके खींच सकते हैं? Y is equal to f x minus a का खींच सकते हैं या एफ एक्स प्लस ए का खींच सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या करना पड़ेगा, राइट वार्ड, इसमें लेफ्ट वार्ड ग्राफ को खींच लेंगे, पकड़ के खींच लेंगे। F x plus minus a का खींच सकते हैं, इसमें डाउनवर्ड खींचना पड़ेगा पूरे ग्राफ को a unit downward. F x plus a का भी खींच चुके हैं, अपवर्ड यहाँ पे पूरे ग्राफ को ए यूनिट अपवर्ड ले जाना पड़ेगा। और आज के लेक्चर वीडियो में देखा देख चुके हैं f of minus f of x और एफ ऑफ माइनस एक्स का देख चुके हैं। तो इसमें क्या है, एक्स एक्सिस को ग्राफ, ये एक्स एक्सिस को मिरर लेंगे या ऊपर या नीचे, ठीक है। और एफ ऑफ माइनस एक्स का खींचना है, y equal to f x का पता होना चाहिए पर, तो वाई एक्सिस को हम लोग मिरर लेते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट वीडियो हम लोग देखेंगे कुछ और ग्राफ के ट्रांसफॉर्मेशन, जैसे कि y is equal to mod of f x, y is equal to f mod of x का कैसे खींचते हैं, इनका खींचते हैं।